ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE की KLA में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं साल 2020 कैसा रहेगा धनु राशि वालों के लिए, साथ ही साथ क्या उपाय करें ताकि आपका साल बहुत बेहतर गुजरे, ये भी जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। ऊर्जा के साथ काम करें, एनर्जी के साथ काम करें और नए साल में संकल्प करें, आगे बढ़ें। आइए जानते हैं कैसा रहेगा आपका साल और क्या उपाय करना होगा आपको। धनु राशि वालों के लिए साल 2020 कुछ मिला-जुला रह सकता है। साल की शुरुआत में आपको थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता है, क्योंकि इस समय शुक्र की केतु के साथ युक्ति संबंध रहेगा। विशेष करके भावनात्मक रूप से आपको आहत होना पड़ सकता है इस समय पर, इसीलिए प्रेम संबंधों के मामले में हर कदम संभल करके आप चलें तो बेहतर होगा। विवाहित जातक अपने जीवन साथी में पूर्णतया विश्वास जताएं, अन्यथा संबंधों में खटास पैदा हो सकती है। जनवरी के अंतिम सप्ताह में शनि के राशि परिवर्तन से आप पर शनि की साढ़े साती की आखिरी ढैया आरंभ होगी, जिससे आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। इस समय यदि आप भाग्य के भरोसे बैठेंगे तो यह आपकी बड़ी भूल साबित हो सकती है। आपको इसीलिए बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि शनि न्यायिक ग्रह हैं। अगर मेहनत करेंगे तब आपकी सफलता कहीं नहीं जाएगी, लेकिन अगर आपने भाग्य से कुछ भी एक्सपेक्ट किया और मेहनत नहीं किया तो आपको कोई बचा भी नहीं पाएगा परेशान होने से। शनि एक न्यायप्रिय देवता हैं, इसीलिए कड़ी मेहनत का फल आपको जरूर देंगे, लेकिन मेहनत करेंगे तब। कार्यस्थल पर पदोन्नति के आसार हैं आपके लिए, लेकिन आपको थोड़ा संयम बना करके रखना होगा, तभी ये संभव है। अप्रैल में शनि के वक्री होने से आपको शनि से कुछ समय के लिए मुक्ति मिलेगी। सितंबर में राहु केतु राशि परिवर्तन करेंगे। यह समय आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहने वाला हो सकता है। राहु जहां आपके पराक्रम में वृद्धि कर सकता है और शत्रुओं पर विजय प्राप्त करवा सकता है, वहीं पर केतु जो कि भाग्य क्षेत्र में होंगे, आपकी रुचि धर्म कर्म के कामों की ओर बढ़ा सकते हैं। हो सकता है इस दौरान आपके परिवार में बड़े स्तर पर किसी मांगलिक कार्य का आयोजन हो। यदि आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में आपको सफलता मिल सकती है, पर कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है आपको। इसीलिए मन को एकाग्रचित करके अपनी मंजिल प्राप्ति के लिए कोशिश करना आपके लिए ज़्यादा श्रेयस्कर रहेगा। बात करते हैं नौकरी करने वाले जातकों के संबंध में। शनि के प्रभाव के कारण आपको परिश्रम अधिक करना पड़ सकता है, लेकिन इसके साथ ही आपको परिणाम भी बहुत अच्छा मिलेगा। आपके कार्य की सराहना होगी और आपको कार्यस्थल पर तरक्की मिल सकता है। किसी नई टीम का नेतृत्व करने का आपको मौका भी मिल सकता है। बात करते हैं व्यापारियों की। राजनीतिक प्रशासनिक तथा व्यापारिक दृष्टि से सुखद महसूस करेंगे। नवीन कार्यों का श्री गणेश किया जा सकता है। अवरोध दूर होकर के लाभ का मार्ग प्रशस्त होगा आपके लिए। शेरावत जातक पदोन्नति आदेश पाने में सफल होंगे। इसके बाद उन्नति के योग आपके लिए बन रहे हैं। व्यापारी बस मेहनत करें, उनके लिए अच्छा समय रहेगा। बात करते हैं परिवार के लोगों की। घर परिवार को लेकर के आप कोई गलत निर्णय लेने से बचें, नहीं तो इसकी चिंता आपको पूरे वर्ष परेशान करती रहेगी। किसी अन्य कारण से भी आपको पारिवारिक चिंता रह सकती है। इन सब के बावजूद भी पारिवारिक वातावरण अच्छा बना रहेगा। आपके बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बात करते हैं सेहत की। स्वास्थ्य के लिहाज से यह वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा नहीं हो रहा है। अष्टमेश बृहस्पति लग्न पर हैं, जो कि समय समय पर आपके स्वास्थ्य को पीड़ित कर सकते हैं। अतः स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है। बात करते हैं प्रेम और दाम्पत्य जीवन की। जीवन साथी से झगड़े और विवाद होने की पूरी संभावना है। विपरीत लिंगी से संबंध अच्छे नहीं रहेंगे। किसी भी संबंध को तोड़ने या जोड़ने के मामले में जल्दबाजी या हड़बड़ी से आपको बात बिगड़ती हुई नजर आएगी, इसलिए बचना होगा। इसीलिए कोई भी निर्णय ठंडे दिमाग से ही लें, आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके कुछ अपने लोग आपको बार बार धोखा दे सकते हैं, इसीलिए अपने दिलो दिमाग को खुला रखना आपके लिए बहुत जरूरी होगा इस साल। अब बात कर लेते हैं धन और संपत्ति की। वसीयत प्राप्त करने की संभावना है तो आप उसे प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन किसी नए काम को शुरू करने के लिए बड़ा निवेश करने से बचना जरूरी है आपके लिए। यदि ऐसा करना जरूरी ही है तो बहुत ही सावधानी पूर्वक निवेश करें, नहीं तो आपके लिए मुश्किलें खड़ी होंगी। इसीलिए पहले अच्छी राय लें, अच्छे से समझ लें चीज़ों को और अंदर तौल लें, फिर ही उसमें कदम आगे बढ़ाएं। बात करते हैं उपाय के संबंध में कि इस साल को बेहतर बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए। किसी गाय को चारा खिलाइए या फिर चावल खिलाइए और व्यभिचार से बचिए, यानी कि किसी भी प्रकार के स्त्री प्रसंग या फिर किसी भी प्रकार के व्यसन, यानी कि किसी भी प्रकार के नशे की लत से आपको बचना होगा, तो साल आपका बहुत बेहतर जा सकता है इस प्रकार से। तो यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।